हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ए फॉर डिफेंस क्लासेस के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। मैं स्वरूप पुनिया आप सभी के बीच में टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस लेकर आया हूं। यदि आप इनमें से कम से कम बिना कहीं देखे 14 क्वेश्चन सही कर देते हो तो आपको गवर्नमेंट जॉब पाने से कोई नहीं रोक सकता। आपको प्रश्न का उत्तर सोचने के लिए 10 सेकंड का टाइम भी मिलेगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी के लिए एक मोटिवेशन लाइन, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जब मिल गया उसे खोया नहीं करते, हासिल उन्हें होती है सफलता, जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। प्रश्न नंबर वन, महाराष्ट्र में सार्वजनिक गणेशोत्सव की शुरुआत किसने की? Option A G K Gokhale, option B G G Agarkar, option C B G Tilak, option D M G Ranade. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बीजी तिलक। प्रश्न नंबर टू, निम्नलिखित में से किसके साथ लॉर्ड मैकाले का नाम जुड़ा है? ऑप्शन ए गोद निषेध प्रथा, ऑप्शन बी सह संधि, ऑप्शन सी अंग्रेजी शिक्षा, ऑप्शन डी स्थायी बंदोबस्त। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अंग्रेजी शिक्षा। प्रश्न नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के गरम दल के नेता थे? Option A Dadabhai Naoroji, option B Gopal Krishna Gokhale, option C Vipin Chandra Pal, option D Tej Bahadur Sapru. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी विपिन चंद्र पाल। प्रश्न नंबर फोर, काकोरी ट्रेन डकैती में कौन शामिल थे? Option A Surya Sen, option B Ramprasad Bismil, option C Khudiram Bose, option D Bhagat Singh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रामप्रसाद बिस्मिल। प्रश्न नंबर फाइव, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Aurangzeb, option D Shahjahan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अकबर। प्रश्न नंबर सिक्स, प्रथम जैन सभा कहां हुई थी? Option A Nalanda, option B Takshashila, option C Vallabhi, option D Pataliputra.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पाटलिपुत्र। प्रश्न नंबर सेवन, सत्रह सौ तिरानवे भारतीय सिविल सेवा आरंभ की, खाली स्थान की जगह क्या आएगा? Option A Robert Clive, option B Lord Cornwallis, option C Lord Hardinge, option D Sir John Shore. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी लॉर्ड कॉर्नवालिस। प्रश्न नंबर एट, आयुर्वेद की उत्पत्ति हुई थी? ऑप्शन ए ऋग्वेद से, ऑप्शन बी सामवेद से, ऑप्शन सी यजुर्वेद से, ऑप्शन डी अथर्ववेद से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अथर्ववेद से। प्रश्न नंबर नाइन, निम्न में से कौन से शासक का संबंध गुलाम वंश से था? Option A Iltutmish, option B Humayun, option C Akbar, option D Ahmad Shah Abdali. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इल्तुतमिश। प्रश्न नंबर टेन, निम्न में से कौन सा शासक सिंचाई के लिए बड़ी संख्या में नहरों के लिए बहुत प्रसिद्ध हुआ था? Option A Qutubuddin Aibak, option B Firoz Shah Tughlaq, option C Muhammad bin Tughlaq, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक। प्रश्न नंबर इलेवन, निम्न में से कौन बंगाल में भक्ति आंदोलन का संत था? Option A Kabir, option B Tulsidas, option C Vivekananda, option D Chaitanya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चैतन्य। प्रश्न नंबर ट्वेल्व, किसने सभी सिखों को एकता के सूत्र में बांधा और पंजाब राज्य का गठन किया? Option A Guru Nanak, option B Guru Gobind Singh, option C Maharaja Ranjit Singh, option D Guru Tegh Bahadur.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी महाराजा रणजीत सिंह। प्रश्न नंबर थर्टीन, तख्त ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? Option A Bahadur Shah Zafar, option B Aurangzeb, option C Mohammad Shah, option D Shah Alam द्वितीय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद शाह। प्रश्न नंबर फोर्टीन, निम्न में से किस संत का नाम शिवाजी से जुड़ा हुआ है? Option A Ramanand, option B Ramdas, option C Chaitanya, option D Kabir. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रामदास। प्रश्न नंबर फिफ्टीन, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा कब किया था? ऑप्शन ए चौदह सौ सत्तर ईस्वी, ऑप्शन बी पंद्रह सौ दस ईस्वी, ऑप्शन सी पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी, ऑप्शन डी सोलह सौ दस ईस्वी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पंद्रह सौ दस ईस्वी। प्रश्न नंबर सिक्सटीन, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में सिराजुद्दौला को किसने हराया था? ऑप्शन ए कैनिंग ने, ऑप्शन बी हेस्टिंग्स ने, ऑप्शन सी क्लाइव ने, ऑप्शन डी कार्नवालिस ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी क्लाइव ने। प्रश्न नंबर सेवनटीन, अकबर ने फतेहपुर सिकरी में बुलंद दरवाजा किसकी स्मृति में बनवाया था? ऑप्शन ए अपने पुत्र सलीम के जन्म के लिए, ऑप्शन बी अपनी गुजरात विजय के लिए, ऑप्शन सी अपने राज्याभिषेक के लिए, ऑप्शन डी अपनी दक्षिणा विजय के लिए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अपनी गुजरात विजय के लिए।
प्रश्न नंबर 18, तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था? ऑप्शन ए बलबन ने, ऑप्शन बी गजनी के महमूद ने, ऑप्शन सी मोहम्मद गोरी ने, ऑप्शन डी सुबुक्तगिन ने।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद गोरी ने। प्रश्न नंबर 19 का निर्माण सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में आरंभ किया गया था और सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी के अंत में पूरा हुआ था। खाली स्थान की जगह क्या आएगा? Option A Taj Mahal, option B Lal Qila, option C Qutub Minar, option D Moti Mahal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ताजमहल। प्रश्न नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित महान मुगलों में से कौन एक प्रथम श्रेणी का कवि भी था? Option A Akbar, option B Babur, option C Jahangir, option D Shahjahan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बाबर।